रोटी, कपड़ा और मकान अच्छे जिन्दगी के लिए सिर्फ यही काफी नहीं होता ऐसा हम क्यों कह रही हैं उसके लिए आप सबसे पहले ये विडियो देखें मधुबनी का पतारपुर गां, ना के बराबर बुनियादी सुविधाएं, नाव पर निर्भर लोग यहां के निवासी अपनी रोज मर्रा की जिन्दगी के लिए बहते पानी के बीच नाव का खत्रा उठाते हैं पास बहने वाली कमला नदी का जलसतर अक्सर बढ़ जाता है, जिससे गाउं की हालत और भी देनियों हो जाती है एक तरफ पानी का तांडव और दूसरी तरफ एक छोर से दूसरे छोर पर नाव से जाने की मजबूरी गाउं वालों को ना तो सडक का सहारा है ना ही किसी पुल का लोकलिटी ने स्थानिय लोगों से बात की उनका कहना है कि कई नेताओं और सांसदों ने गाउं का दौरा किया और पुल बनवाने का वादा किया लेकिन आज तक ये वादा अधूरा है ऐसे में खेती, किसानी हो, खुद के लिए अनाज या मवेशियों के लिए चारा सारे काम के लिए नाओ का सहरा लेना पड़ता है, यदि नाओ का इस्तमाल संभव ना हो, तो इन्हें तीन से चार किलोमीटर की पैदल दूरी तै करनी पड़ती है, जो किसानों के लिए एक बड़ी चुनौती है, सरकार की मदद ना मिलने पर इन गाउं वालों का क्या कहना है, आईए आपको सुनाते हैं, पूल की समस्या ऐसी है कि लोग ग्रामीड चाहिए वो कृशी करने जाए, कुछ काम करने जाए, तो लोग नाओ के सहारे से इस साइड से उस साइड तक पहुचते हैं, और फिर अपना जो दैनिक कारे है, चाहिए मवेश्यों का कारे हो, घा हम लोग फूल फूल भूक रहे हैं, आज एकी पी डवडी के अडवर्ड है, मधेपूर से मधवनी, अब फूल नहीं बनता है, हर साल नव बूरता है, यहां पर दुचार आदमी डूब करके मरता है, नवय का सहरासा जो है से यहां पर लोग जीता है, यहां पर किसान लोग को समझी अपना मौत हाथ मिले के उस पार जाता है, मधेशी के चारा लाने के लिए, और क्या कहें, हम लोग का जीवन यहां पर उसी पार से है, ठाना पिना, रोज का काम है यहां पर, सब आते हैं, यहां पर सब करके जाते हैं, तक कुछ नहीं हुआ यहां पर, हो जाएगा बार-बार कितना बार नौ भी यहां पर गूम हो गया है, आपर चरहेची, बजहावु गहेची, बाद में आ, जानके कलना, दखेची किना है, ऐसी कोई घटना भी घटी है, इस नाव की सारे अगराब आते हैं तो, ने चे जानके लोग, उता जुठे का सरकारा ता लोक दे पाइन, आएकल में भेली अन घटना, साथ आल पर पैडियों फूल तो दो देते, तो, किसान लोग को बहुते मद आते हैं ती, लाघ पाज़ा है, सब दीन जोन रहे चे जलखे, पाएन, बागने ची, बहुत, कमला मैया, कमला मैया, हम नाशब ज़ाएची, आप लोग खु